नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। दिल्ली की एक अदालत ने नागरिकता संशोधन अधिनियम के खिलाफ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और दिल्ली के जामिया इलाके में कथित रूप से भड़काऊ भाषण देने के लिए शरजील इमाम के खिलाफ सोमवार को आरोप तय कर दिए। जिन कथित भड़काऊ भाषणों के लिए शरजील इमाम को गिरफ्तार किया गया था, वे 13 दिसंबर 2019 को जामिया मिलिया इस्लामिया में और 16 जनवरी 2020 को अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में दिए गए थे। हम आपको बता दें कि शरजील इमाम 28 जनवरी 2020 से न्यायिक हिरासत में है। आज इस मामले पर सुनवाई के समय अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश अमिताभ रावत ने आरोप तय किए। शरजील इमाम पर देशद्रोह, धर्म, जाति, जन्म स्थान के आधार पर विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने, राष्ट्रीय एकता के लिए हानिकारक आरोप और भारतीय दंड संहिता के तहत गैर कानूनी गतिविधियों में शामिल होने का आरोप लगाया गया है। शरजील इमाम पर आईपीसी के सेक्शन 124 ए यानी देशद्रोह, एक सौ तिरपन ए, एक सौ तिरपन बी और 505 और यूएपीए के सेक्शन 13 के तहत मामला चलेगा। उल्लेखनीय है कि दिल्ली पुलिस ने इस मामले में शरजील इमाम के खिलाफ चार्जशीट दायर की थी, जिसमें आरोप लगाया गया था कि उसने केंद्र सरकार के प्रति नफरत, अवमानना और असंतोष को भड़काने वाले भाषण दिए और लोगों को उकसाया, जिसके कारण दिसंबर 2019 में हिंसा हुई थी। हम आपको बताना चाहेंगे कि पिछले साल जब शरजील इमाम की जमानत याचिका अदालत ने ठुकराई थी, तब न्यायाधीश ने भी स्पष्ट कहा था कि भाषण और अभिव्यक्ति के मूलभूत अधिकार का इस्तेमाल सांप्रदायिक शांति और सामाजिक सद्भावना की कीमत पर नहीं किया जा सकता। हम आपको यह भी बताना चाहेंगे कि शरजील इमाम पर आरोप है कि उसने कथित रूप से कहा था कि हमारे पास 5 लाख लोग हों तो हम उत्तर पूर्व को भारत से काट देंगे, स्थायी तौर पर नहीं तो महीने दो महीने के लिए काट देंगे। शरजील के इस बयान वाला वीडियो भी खूब वायरल हुआ था। उसमें वह कह रहा था कि रास्तों और रेल मार्गों पर बाधाएं फैला दो, असम और इंडिया कटकर अलग हो जाएं तभी ये लोग हमारी बात सुनेंगे और हम यह कर सकते हैं क्योंकि पूर्वोत्तर और भारत को जोड़ने वाले गलियारे यानी चिकन नेक में मुसलमानों की बड़ी आबादी है। ये शरजील इमाम का बयान था। पुलिस ने इस मामले में शरजील इमाम को देशद्रोह के आरोप में गिरफ्तार कर लिया था। हम आपको याद दिलाते कि इस गिरफ्तारी के बाद वह लोग भी जाग उठे थे जो शरजील के बयानों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के दायरे में देख रहे थे। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर देश तोड़ने की बातें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कैसे मानी जा सकती हैं। शरजील के उस भाषण में देश की एकता और अखंडता को सीधे-सीधे चुनौती तो थी ही, साथ ही एक वर्ग विशेष के लोगों को भटकाने का भी प्रयास किया गया था।
हम आपको बता दें कि चिकन नेक सामरिक रूप से पूर्वोत्तर भारत का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस इलाके को भारत से एक गलियारा जोड़ता है, जिसको सिलीगुड़ी गलियारा या चिकन नेक गलियारा कहा जाता है। इसकी लंबाई 60 और चौड़ाई सिर्फ 22 किलोमीटर है। विभाजन के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में सिलीगुड़ी गलियारा बना था। 1975 में सिक्किम का भारत में विलय हुआ। उससे पहले इस गलियारे के उत्तर में सिक्किम की रियासत थी। सिक्किम के विलय से इस गलियारे के उत्तरी हिस्से में भारत की रक्षात्मक स्थिति मजबूत हुई और चीन की चुम्बी घाटी के पश्चिमी किनारे में भारत का नियंत्रण भी मजबूत हुआ। ऐसा कहा जाता है कि पिछले कुछ वर्षों में इस इलाके में एक वर्ग विशेष की जनसंख्या में बेतहाशा वृद्धि दर्ज हुई है, जो स्वाभाविक नहीं होकर किसी षड्यंत्र का हिस्सा भी हो सकती है। शर्जील का चिकन नेक को लेकर दिया गया बयान इसी से जोड़कर देखा गया। वैसे देखा जाए तो जेएनयू छात्र संघ के पूर्व छात्र kanhaiya kumar के केस में राजनीति हावी नहीं हुई होती तो और अदालत व दिल्ली पुलिस को अपना काम करने दिया जाता तो शायद आज शरजील इमाम जैसा व्यक्ति सरेआम देश तोड़ने की हिमाकत नहीं कर पाता। लोकतंत्र एक निरंतर प्रवाहमान विचारधारा है, परंतु संकीर्ण राजनीति उस सरिता में बाधा खड़ी करती है। देश में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सीमा व देशद्रोह को नए सिरे से परिभाषित करना चाहिए, वरना लोकतंत्र की राह में बाधाएं खड़ी करने वालों का हौसला बढ़ता रहेगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।